महंगाई, बेरोजगारी, गरीबी, भ्रष्टाचार, काला धन, व्यवस्था परिवर्तन, किसानों की आय को दुगना करना, मजदूरों के जीवन में और समृद्धि लाना, हेल्थ सेक्टर में, एजुकेशन में और इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में उत्पादकता बढ़ाने से लेकर के भारत का निर्यात बढ़ाने से लेकर के वर्ल्ड का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब भारत को बनाना, make in India, startup India, skill India, digital India और किसानों की आय दुगने करने से लेकर के तमाम प्रकार की जो योजनाएं हैं मोदी जी की, उनको वो ज़मीन पर और ज़्यादा प्रामाणिकता से उतारेंगे। जो उन्होंने पाँच साल में फाउंडेशन तैयार की, अब विकास का भवन खड़ा होगा। लेकिन इसके साथ साथ मैं पांच बड़े मुद्दे और मानता हूं जिसके ऊपर पाँच सालों में मोदी सरकार से बड़ी अपेक्षा संपूर्ण देशवासियों की है। उसमें सबसे पहला, धारा तीन सौ सत्तर को हटाना, एक देश एक कानून की जो संविधान की मूल आत्मा है उसके अनुरूप भारत के लोकतांत्रिक ढांचे को मजबूत बनाना, पैंतीस ए को खत्म करना जो भेदभाव करता है एक ही देश में के नागरिकों के बीच में, और राम मंदिर। राम केवल हिंदू ही नहीं, हम सब भारतवासियों के पूर्वज हैं। वो हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध सबके पूर्वज हैं। अपने पूर्वजों के प्रति कोई भी राष्ट्र गौरव का अनुभव करता है। दुर्भाग्य है कि हम अपने पूर्वजों को भी वो सम्मान नहीं दे पाते जिसके वो हकदार हैं। और दुनिया के सभी कौमें, सभी जातियां, सभी समाज, सभी राष्ट्र अपने पूर्वजों को गौरव देके स्वयं को गौरवान्वित महसूस करते हैं। और जब इस दुनिया में हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध ये सांप्रदायिक नाम नहीं थे, उस समय राम थे। तो राम तो गैर सांप्रदायिक है, संप्रदायों से पहले के। और इसके साथ साथ जनसंख्या का मुद्दा, ये बहुत बड़ा मुद्दा है। जिस तरह से पॉपुलेशन का बाहर बढ़ रहा है, भारत उसको ढोने में, सहने में तैयार नहीं। सड़कें कम है, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल्स कम है, संसाधन कम है, खेती कम है, अनाज भी कम हो जाएगा। आखिर भारत कैसे सरवाइव कर पाएगा? इसलिए भारत की आबादी आने वाले पचास वर्षों में भी डेढ़ सौ करोड़ से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। उससे ज्यादा की आबादी सहने के लिए हम तैयार ही नहीं। और ये तभी हो सकता है जब कानून बने देश में कि दो से ज्यादा जो भी बच्चा पैदा करेगा उस बच्चे को वोटिंग राइट नहीं होगा, चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं होगा, और सरकार की ओर से जो भी सुविधाएं दी जाती हैं उससे उनको वंचित कर दिया जाए। तो फिर लोग ज्यादा बच्चे पैदा नहीं करेंगे, चाहे वो किसी भी मजहब के लोग हैं। देश हम सबका है और एक मजबूत देश जब तक नहीं बनेगा, भारत के नागरिक को दुनिया में कहीं सम्मान नहीं मिलेगा। आज ब्रिटेन के, यूएस के, कनाडा के, जापान के नागरिक को पूरी दुनिया में सम्मान मिलता है, क्योंकि वहाँ आबादी कम और पर कैपिटा इनकम है, हर एक नागरिक शिक्षित है, स्वस्थ है। हमारे यहाँ पर लिटरेसी, मेल न्यूट्रिशन और पावर्टी, इस तरह से बदहाली में देश जी रहा है। कोई प्रधानमंत्री चाहे कोई कितना ही कर ले, स्वामी Ramdev चाहे कितने और उद्योग लगा ले, कितने लाखों करोड़ों लोगों को रोजगार दे दे, लेकिन जब तक आबादी नहीं रुकेगी बढ़ती हुई, तब तक देश मजबूत नहीं बनेगा। और अंतिम बात कि देश में महात्मा गांधी कहते थे, आज़ादी के बाद मैं दो काम देखना चाहता हूँ, एक शराबबंदी और दूसरा गो हत्या पर पूर्ण प्रतिबंध। गो रक्षक और गो तस्करों के बीच में आए दिन जो झड़प होती है उसका रोकने का एक ही उपाय है कि हम भारत में गो हत्या को बंद करें। और यदि मांसाहारी मांसाहार खाते भी हैं तो मांस खाने के लिए तो और भी बहुत तरह के मांस हैं। हम भारत।